तरह ओडिशा के पुरी में जगन्नाथ रथ यात्रा की शुरुआत हो चुकी है, जिसे लेकर 10 दिन तक आयोजन किए जाते हैं। रथ यात्रा में भाग लेने के लिए दूर दूर से लोग यहां पहुंचते हैं। इस रिपोर्ट के जरिए देखिए 10 दिनों तक भव्य आयोजन में क्या क्या होने वाला है।
ओडिशा के पुरी में भगवान jagannath की रथ यात्रा की शुरुआत आज से हो गई है। इस रथ यात्रा का आयोजन हर साल आषाढ़ माह में शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि से होता है। भगवान jagannath आषाढ़ शुक्ल द्वितीया तिथि से दशमी तिथि तक जन सामान्य के बीच रहते हैं। इस दौरान भगवान jagannath अपने बड़े भाई बलराम और बहन सुभद्रा के साथ रथ पर सवार होकर गुंडीचा मंदिर की ओर प्रस्थान करते हैं। जगन्नाथ रथ यात्रा का भव्य आयोजन 10 दिन तक चलता है। कहते हैं कि रथ यात्रा के दर्शन मात्र से 100 यज्ञों का पुण्य मिल जाता है। ऐसा कहा जाता है कि जगन्नाथ रथ यात्रा में शामिल होने मात्र से ही अशुभ ग्रहों का प्रभाव कम हो जाता है और शुभ ग्रहों का प्रभाव बढ़ता है। यही कारण है कि दुनिया भर से लोग इस यात्रा में शामिल होने पहुंचते हैं और भगवान का आशीर्वाद लेते हैं। रथ यात्रा के दौरान भगवान jagannath के साथ दो और रथ शामिल होते हैं। इनमें से एक उनके बड़े भाई बलराम और दूसरे में बहन सुभद्रा होती हैं। इस तरह इस दिन कुल 3 देवताओं की यात्रा निकलती है। सबसे आगे बलराम का रथ, बीच में बहन सुभद्रा का रथ और सबसे पीछे होते हैं भगवान श्री jagannath. पहला रथ पुरी में 3 रथों में सबसे खास होता है भगवान jagannath का रथ। इसे नंदीघोष या गरुड़ ध्वज नाम से भी जाना जाता है। ये 42.65 फीट ऊंचा और इसमें 16 पहिए होते हैं। नंदीघोष का रंग लाल और पीला होता है। दूसरा रथ भगवान के भाई बलराम का होता है। इसे तालध्वज नाम से जाना जाता है। इसकी ऊंचाई 43.30 फीट होती है और इसमें 14 पहिए होते हैं। इसका रंग लाल और हरा होता है। बलराम जी के रथ के सारथी मातली हैं। तीसरा रथ दोनों भाइयों की छोटी बहन सुभद्रा का है। इसे दर्पण दलन नाम से भी जाना जाता है। इसकी ऊंचाई 42.32 फीट होती है और इसमें 12 पहिए लगे होते हैं। इस रथ का रंग लाल और काला होता है। इस रथ के सारथी अर्जुन हैं।
मान्यता है कि जब भगवान jagannath अपने भाई बलराम और बहन के साथ नगर भ्रमण पर निकलते हैं तो रास्ते में गुंडीचा में मौसी के घर भी जाते हैं। माना जाता है कि मौसी के घर पर तीनों भाई बहन खूब पकवान खाते हैं, जिससे उनकी तबीयत खराब हो जाती है और वो अज्ञातवास में चले जाते हैं। वो मौसी के यहाँ पूरे 7 दिन तक रुकते हैं और स्वस्थ होने के बाद पुरी वापस लौटते हैं। भगवान jagannath जी को 6 बार महाप्रसाद चढ़ाया जाता है। भोजन में 7 विभिन्न प्रकार के चावल, 4 प्रकार की दाल, 9 प्रकार की सब्जियां और अनेक प्रकार की मिठाइयां परोसी जाती हैं। मीठे व्यंजन तैयार करने के लिए यहाँ शक्कर की बजाय अच्छे किस्म के गुड़ का प्रयोग किया जाता है। अब आपको रथ यात्रा का पूरा शेड्यूल बताते हैं। अब 8 जुलाई की सुबह फिर से रथ को आगे बढ़ाया जाएगा। रथ सोमवार को गुंडीचा मंदिर पहुंचेगा। यदि किसी कारणवश इसमें देरी होती है तो ये रथ मंगलवार को पहुंचेगा। 8 से 15 जुलाई तक भगवान jagannath, बलराम और बहन सुभद्रा का रथ गुंडीचा मंदिर में रहेगा। यहाँ उनके लिए कई प्रकार के पकवान बनाए जाएंगे। 16 जुलाई को इस रथ यात्रा का समापन हो जाएगा और तीनों देवी देवता वापस jagannath मंदिर लौट जाएंगे। भगवान jagannath की यात्रा सदियों से चली आ रही है और ऐसा कहा जाता है इसकी शुरुआत 12वीं शताब्दी में हुई थी। एक पौराणिक कथा के अनुसार एक बार बहन सुभद्रा ने अपने भाइयों कृष्ण और बलराम से कहा कि वो नगर देखना चाहती हैं। इसके बाद अपनी बहन की इच्छा को पूरा करने के लिए दोनों भाइयों ने बड़े ही प्यार से एक रथ को तैयार करवाया। इस रथ में तीनों भाई बहन सवार होकर नगर भ्रमण के लिए निकले और भ्रमण पूरा करने के बाद वापस पुरी लौटे और तभी से ये परंपरा चली आ रही है। Bureau report, Bharat 24।